और दोनों टीमों से आज एक शानदार खेल की अपेक्षा है विकेट सक्त रखी गई है यकीन ज़्यादा उचान कैप्टन ने यहाँ टॉस जीत के गेन बाजी करने का फैसला किया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलारी जो आज मैदान में उतरेंगे पाइज नई गेन के साथ पिच्च की तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग बैच्टन पिच्च की और बढ़ते हुए तेज गेन बास को लाया गया है बल्ले बास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए आसानी से केला एक रन के लिए कमाल की बल्लेवाज एक फूब सूरा शॉट तो देखने मिल रही होने आसानी से कहला एक रन के लिए के लिबाज अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिले आसानी से दो रन मिल सकते हैं यहाँ सिंगल लेक बढ़िया केला आसानी से दो रन मिल सकते हैं बैतर इन रनिंग बिट्विन दो विकेड दोनों बल्लेवाज उनके बीच आसानी से दो रन मिल सकते हैं यहाँ विकेड अब गेन बाजी करेंगे काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्लेवाज लंबी यह निद खेला चाहते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए सबसे महतो पूर होते हैं अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा गेंग की गती से बीट हुए बल्लेवाज रुम्बान चग गेंबाजी और यह आया इनका फेमस सल्यूट और दर्शक भी खोश बल्लेवाज पेविलिन का लंबा रस्ता तेह करते हुए कहना होगा कि यहाँ पर शॉर्ट गेंबाज साइड चेंज करते हुए राउंड विकेड अब गेंबाजी करेंगे बल्लेवाज अच्छे फॉर्म में दिख रहे है आसानी से केला एक रन के लिए कमान गाई शॉर्ट चौका मिलेगा अब गेंबाजी करेंगे अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा अच्छा शॉर्ट दो रन मिल सकते हैं किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं तो इस पिछ पर कितना परचिस मिलता है काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्लेबाज लंबी एनिज खेलना चाते हैं अच्छा शॉर्ट है ये बहुत ही अच्छा शॉर्ट और गेंज सीधा सीमा रेखा के बार रन रेट बढ़ाने के लिए और ये आउट बल्लेबाज गेंद को जमीन पर नहीं रख पाए और कैच दे बैठे इस विकेट की तलाश थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बाज से पविलिन के और जाते हुए बल्लेबाज बड़े हताश खराब शॉर्ट बल्लेबाज दौरा चत्वराई से गेंद बाज ही कर रहे हैं गेंद बाज बड़िया फिल्डिंग डबाउट बनाए रखना बहुत जरूरी बड़िया फिल्डिंग गेंपे चार्ज किया फिल्डर ने आसानी से केला एक रख गेंबाज अपने प्रिफ़र्ड एंड से गेंबाज ही करते हुए अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं गेंबाज अटैक में किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महत्व पूर होते हैं कमाल का ये शॉर्ट चौका मिलेगा आसानी से खेला एक रन के लिए बहुती शांदार प्लेस्मेंट और चार रन मिलेंगे यहां पर जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है काफी तेज दौड लगाई हैं पहले रन के लिए क्या दो रन मिलेंगे यहां पर ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने मिल गया विकेंड वाह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है के लाड़ी ने एस टीम पूरी तरह से तयार लग रही हैं आपर ओपनर्स फील्ड में आते हुए दर्शक पूरे जोश से उनका स्वागत करते हुए सब तयार इनिंग्स की पहली गेन के लिए आवा में दे मारा है और ये मिस्फिल्डिंग शायद बॉल की गती भाप नहीं पाए खिलाडी शायद बॉल की गती को भापने में गलती कर बैठे मगर शायद सतर्क नहीं हवा में खेला है ये शौर क्याप में खेल दिया है क्या दूसरा रंचुरा पाएंगे बढ़िया थ्रो स्टम्स के बेहत करीब सुन्दर शायद गैप में सीधा चार रं के लिए किसी फील्डर को मौका नहीं वाँ पर और गेंस सीधा सीमा रेखा के बाहर चलो देखते हैं कमाल का ये शौर चौका मिलेगा बढ़िया फार्म में लग रहे है बल्ले बाज और याओ जाना होगा बिना हाता खुले इस विकेट की तलास थी इने कैप्टन काफी कोश गेंद बास से काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोर आए कप्तान ने बड़िया फील लगाई है और गेंद बास भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बासी कर रहे है तगरा शॉक कॉन्फिडेंस से भरपूर अनुशासन देखाना होगा गेंद की गती से बीट हुए बले बाज रुम्बान चक गेंद बाजी और ये गेंद बाज अपनी अंदाज में सेलिब्रेट करते हुए और ये बोल जैसे आप देख रहे हैं ये अकिरिसी दिखा रहे हैं गेंद बाद अपने स्पेल में आसानी से दोर रन मिल सकते हैं यहाँ निराशा जनक मिस्स फिल्ड किया है उंग्लियों के बीट से निकल गई गेंद एसे गल्तियों को नदाफा ज़रा ये शौर्ट फास आउट फिल्ड चार रन मिलिंगे लेंग काफी जल्दी पिक की वहाँ पर बल्ले बाद ने गेंद बादों को ज्यादा अनुशासन से गेंद बाद ही करनी होगी अब गजब का कैट बल्ले बाद है इसी फिल्डिंग देखतर इस विकेट की तलाश थी ने कैपटन काफी कोश गेंद बाद से पविलिन के और जाते हुए बल्ले बाद बड़े हताश पाउर प्ले की समापती कपतान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ड सिर्कल के बाहर रख सकते है किसी फिल्डर को मौका नहीं वहां पर और गेंज सीधा सीमा रेखा के बाहर आसानी से खेला एक रन के लिए थेज शॉट चार रन के लिए क्या फूट टाइमिंग थी अच्छा शॉट है ये बहुती अच्छा शॉट और गेंज सीधा सीमा रेखा के बाहर लंग के छक्के छुड़ा देते हैं लंबा शॉट खेलने का प्रयास और गेंज सीधा फिल्डर के हातों में इस विकेट की तलास थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बास से कप्तान ने बढ़िया फिल्ड लगाई है और गेंद बास भी फिल्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे है वाह क्या कड़क सॉट मारा है बल्ले बास को यहाँ जोश में होश नहीं गवाना चाहिए हवा में दे मारा है अच्छा तो लिकाने पी अच्छा तो लिकाने पी झाल झाल झाल